प्रधान मंत्री सानातन धर्म और भारती संस्ट्रित के अनुरूप वेश भूशा धारन करने के बाद मंदिर के मुख्य BVIP द्वार से श्री महा कालेश्वर प्रांगण के अंदर प्रविश करते हुए और उनके साथ मद्धिप्रदेश के राजिपाल, मद्धिप्रदेश क मुख्य मंत्री और देश के नागरिक विमानन मंत्री शी जोत्रियादित सिंधिया उज्जैन की नगरी जिसे अवंति का उज्जैनी, विशाला, प्रतिकल्पा, कुमुद्वन्ती, स्वर्ण शिंगा, अमरावती अनिक नामों से पहचाना जाता है आज उसके लिए बहुत ही अनोखा दिन, बहुत ही अधुद्ध दिन, जहां पर कुछ नई सवगातें इस राज्य को मिलने वाली हैं, इस देश को मिलने वाली हैं, और इस कारिक्रम के क्रम में हम आपको उन सभी तथ्यों की जानकारी लगातार देते रहेंगे, फिलहाल प्रधान मंत्री श्री महा कालेश्वर के मुख्य, मंदिर, प्रांगण में, जहां पर वो अब थोड़ी ही देर में विशेस, पूजा, अर्चना के इसकार ग्रम का हिस्सा बनेंगे, महा काल के दर्बार में पहुचे हैं राष्टर नायक प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी, महा काल के दर्बार में पहुचे हैं राष्टर निर्मार के संकल्प की सिद्धि के लिए, महा काल के दर्बार में पहुचे हैं विशेस, पूजा, आर्चना के लिए जिससे भारत को जगत गुरु बनाया जा सके जिससे भारत को आत्मनिरभर भारत की संकलपना को साकार किया जा सके जिससे विक्सित भारत के लक्ष को हासिल किया जा सके और प्रधानमंत्री नरेंद्रवोदी समय पहुच चुके हैं गर्वग्रिह में आकाशे तारकम लिंगम पाताले हाटकेश्वरम भूलोके च महाकालो लिंगत्रे नमोस्तुते महाकालेश्वर की महिमानन्त है भोले नात शिवशंकर महाकाल के दर्शन करने पहुचे हैं अभ्यर्थना पूजा आर्चना आराधना और वंदना करने पहुचे हैं तुवे आपना सधासलक चुत्र देखुछ न्ती उच्वय निरे प्रिथानमंत्री नरेंद्र मोती महाकळ करेटर उद्खाटन करीब एबंगता पुरबोरू पुजार्चना एबंगा जो करेटर उद्खाटन है पो यहुँछी सर्थाकर दूश्या में आपनों को देखाव भगवान शी महा कालेश्वर के कापाल पर जो विद्धिमान चंद्रमा है वो भी द्वितिया कही चंद्रमा है और इसीलिए इसको बहुत ही शुभ बहुत ही पवित्रमाना जाता है मंत्री उचुए नीरे पहांची चंती विद्धान मंत्री नरेंद्रम होती